दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे सारस पक्षी और उससे जुड़े कानून wildlife act 1972 की। चलिए शुरू करते हैं। Sarus phylum Chordata class Aves family Gruidae का एक बड़े डीनडॉल वाला सुंदर पक्षी है। इसका जंतु वैज्ञानिक नाम एंटीगोन है। सारस की दुनिया भर में लगभग 15 से ज्यादा प्रजातियां पाई जाती थीं, लेकिन अब ज्यादातर प्रजातियां विलुप्त हो चुकी हैं या विलुप्त होने की कगार पर हैं। भारत में इनकी चार प्रजातियां पाई जाती हैं। Sarus crain South East Asia, भारतीय उपमहाद्वीप, भारत, पाक, नेपाल और ऑस्ट्रेलिया के कुछ हिस्सों में पाए जाते हैं। भारत में sarus crain गंगा के मैदानी क्षेत्रों में बहुता से पाए जाते हैं, क्योंकि गंगा के मैदानी क्षेत्रों में सारस का पसंदीदा आवास है। यहाँ पर ये स्थायी रूप से रहते हैं और यहाँ से ये प्रवास नहीं करते। यही कारण है कि sarus crain की उत्तर प्रदेश में अधिक संख्या पाई जाती है। तराई के इलाके, दलदली क्षेत्रों और धान के खेतों के आसपास 8 से 10 इंच पानी में खाने की तलाश करते हुए देखे जाते हैं। sarus crain उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है। जब भारत के राष्ट्रीय पक्षी का चुनाव किया जा रहा था तब भी sarus crain की दावेदारी मौजूद थी, लेकिन वहां पर मोर को राष्ट्रीय पक्षी चुना गया। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्यों चुना गया तो हमारी वीडियो देखें, मोर क्यों बना राष्ट्रीय पक्षी। इस वीडियो का लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, सारस का शुमार सबसे बड़े और ऊंचे कद के उड़ने वाले पक्षियों के रूप में किया जाता है। ये दुनिया का सबसे ऊंचे कद का उड़ने वाला पक्षी है। sarus crain का रंग सफेद या सिलेटी होता है, जबकि सर और गर्दन का ऊपरी हिस्सा गहरे लाल रंग का होता है। इसकी टांगें और गर्दन लंबी, चोंच बड़ी व नुकीली होती है। सारस की ऊंचाई 5 से 6 फीट, वजन 7 से 8 किलोग्राम, इसके पंखों का फैलाव 8.5 फीट तक हो सकता है। इस विराट व्यक्तित्व के कारण इसको धरती के सबसे ऊंचे कद के बड़े उड़ने वाले पक्षी के रूप में संज्ञा दी जाती है। नर मादा देखने में यकसा लगते हैं, लेकिन मादा नर के मुकाबले आकार में कुछ छोटी होती है, जिससे आसानी से पहचानी जा सकती है। सारस ओमनिवोरस यानी सर्वाहारी जंतु है, जो कि अनाज, घास, बीज, कीड़े मकोड़े और मछलियां आदि खाते हैं। सारस पक्षी को प्रेम और समर्पण का प्रतीक माना जाता है। ये परिंदा अपने पूरे जीवन काल यानी अपनी पूरी लाइफ में एक बार एक ही पक्षी के साथ जोड़ा बनाता है। ऐसा माना जाता है कि अगर इसके जोड़े का पक्षी किसी कारणवश मर भी जाए तब भी ये किसी दूसरे पक्षी के साथ जोड़ा बनाना पसंद नहीं करता। ऐसा बहुत ही कम बार देखा गया है जब सारस पक्षी ने एक से ज्यादा पार्टनर्स के साथ जोड़ा बनाया हो अपनी लाइफ में। सारस का प्रजनन काल वर्षा ऋतु में होता है। ये अपना घोंसला शहरीकरण और औद्योगिक क्षेत्रों से दूर तराई के इलाके, दलदली क्षेत्र, धान के खेतों, तालाबों, झीलों और नदियों के आसपास हरी भरी झाड़ियों में बनाना पसंद करते हैं।
अब बात करते हैं सारस पक्षी के संरक्षण और उससे जुड़े कानून wildlife act 1972 की। भारत सरकार ने वाइल्ड लाइफ एक्ट 1972 यानी वन्य जीव संरक्षण अधिनियम सन 1972 में इस उद्देश्य से पारित किया कि वन्य जीवों के अवैध शिकार, जंगली पेड़ों की अवैध कटाई, जंगली जानवरों के मांस, हड्डी और इनकी खाल आदि के ट्रेड पर रोक लगाई जा सके। इसमें संशोधन कर भारतीय वन्यजीव संरक्षण संशोधित अधिनियम के तहत इसमें दंड और जुर्माना और कठोर कर दिया गया। वाइल्ड लाइफ एक्ट 1972 यानी वन्य जीव संरक्षण अधिनियम जंगली जानवरों, पक्षियों और पेड़ पौधों तथा अन्य जीवों को सुरक्षा प्रदान करता है। sarus crain भी एक वन्य जीव यानी जंगली पक्षी है, इसीलिए वाइल्ड लाइफ एक्ट 1972 के तहत sarus crain को संरक्षण दिया जाता है, क्योंकि sarus crain endangered species यानी विलुप्त होने की कगार पर है। इस मॉडर्न दौर में शहरीकरण और औद्योगिकरण के कारण इनके रहने के ठिकाने कम होते जा रहे हैं। मांस और अंडों के लिए इनके अवैध शिकार और खेतों में कीटनाशक दवाओं का अधिक उपयोग होने के चलते इनकी संख्या में काफी कमी आई है। इंटरनेशनल लेवल पर इनकी संख्या में हो रही कमी को देखते हुए IUCN यानी International Union for Conservation of Nature द्वारा सारस को रेड लिस्ट में शामिल किया गया है, यानी संकटग्रस्त प्रजाति घोषित किया गया है। बदलते पर्यावरण के इस दौर में वन्य जीवों का जीवित रहना चुनौती बन चुका है, इसीलिए हम सबको चाहिए कि सारस पक्षी के संरक्षण में सहयोग करें। दोस्तों, सारस पक्षी के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं।